हलो और वेलकम टो गुलोबल अकेडिमी इस स्टूडिय में हम फार्मर चीफ दिस्ट आफ जम्मेंड कश्मीर डाक्टर फारुक अबदुला के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं वाज रेसेंटली टेस्टिट पॉजिटिव फार कोविट नाइटीन तो जानेंगे बहुत कुछ स्टूडिय में आगे चलने से पहले नाइवर से रिक्वेस्ट है हमारे शनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें यह है फारुक अब्दुल्ला फार्मर चीपनिस्ट्र आफ जम्मु एट कश्मीर और इसवकत करन्ट मेंबर अफ पार्लीमेंट है फालोक सब्सक्राइब यह जूम्ड आफिस ऑन 16 अपरिल 2017 फ्राम सिर्नागर कंस्टिचुएंट्टिवेंसी फारुक अब्दुल्ला हिवास बारनन 21st अक्तूबर 1937 इन सिर्नागर जम्मु एट कश्मीर जो इसवकत प्रिंसली स्टेट थी जम्मु एट कश्मीर इसवकत करंटली यह यूनिन टेरिट्री है नेशनल्टी इंडियन और यह पोलिटिकल पार्टी जम्मु एट कश्मीर नेशनल कांफरेंस से बिलांग करते हैं उनकी वाइफ का नाम है मॉली अब्समीर अनकी मेरेज हुए सचिन पाइलेट के साथ जो इनके सानिल पार्टी तो फर्स्ट टाइम फारुक अब्दिल्ला बने थे फूर्थ चीफनिस्ट अफ जम्मेंड कश्मिर एंट सेप्टेंबर 1982 तो जुलाई 1984 उसके बाद 1986 में यह फिर चीफनिस्ट बने अप्टो 1990 उसके बाद अक्टूबर 1996 से 2002 तक यह फिर जम्मेंड कश्मिर चीफनिस्ट रहे उसके बाद जम्मेंड कश्मिर में प्रेजिडेंस रूल रहा प्रेजिडेंशल रूल चलता रहा दन ही वास सक्सेडिट बाइ मुफ्ति महामस साइद फारुक अब्दिल्ला यह इस वाकत प्रेजिडेंट है जम्मेंड कश्मिर नेशनल कांफरेंस के and he assumed this office 1981 और यह मिनिस् मुटेमवार फारुक अब्दिल्ला जम्मेंड कश्मिर नेशनल कांफरेंस के प्रेजिडेंट भी है तो जम्मेंड कश्मिर नेशनल कांफरेंस यह एक political party है जम्मेंड कश्मिर की in the union territory of जम्मेंड कश्मिर इसके बाद यह जम्मेंड कश्मिर नेशनल कांफरेंस नेशनल कांफरेंस नेशनल कांफरेंस के लिए बाद में इस political party का नाम 1939 में change किया गया एस नेशनल कांफरेंस अभी recently कुछ टाइम पहले फारुक अब्दुला he was tested as positive for COVID-19 या फिर नुस्तान टाइम्स की news देख सकते हैं और ये news first time दे थी उनके बेटे उमर अब्दुला ने जो farmer चीपनिस्टाफ जम्मेंड कश्मिर रहे हैं या आप उनका tweet देख सकते हैं Umar Abdullah, my father has tested positive for COVID-19 and is showing some symptoms. I will be self-isolating along with other family members until we get ourselves tested. I request anyone who has come in contact with us over the last few days to take all the mandated precautions. So, उन्होंने डार्टर फारुक अब्दुला के बारे में information दी है कि वो positive उनका test आए for COVID-19 और खुद को और अपनी family को उनने उनसे isolate किया है. उसके लाब प्राइमनिस्टर अफ इंडिया उन्होंने भी tweet करके wish किया है for a speed recovery from the viral infection. ये आप उनका tweet देख सकते हैं. प्रेइंग for the good health and speedy recovery of डार्टर फारुक अब्दुला जी. आजो प्रेइंग for your and the entire family's good health at the rate उमर अब्दुला को ये tweet किया था, प्राइमनिस्टर अफ इंडिया ने, प्येम मोदी सेडिना tweet. So, four days उनको हो चुके हैं. Now, आज उनको hospitalized किया गया है और ये information के बेटे उमर अब्दुला नहीं दी है. Based on the advice of doctors to enable them to better monitor my father, he has been admitted to hospital in Sinagar. तो ये information दिया through a tweet by his son उमर अब्दुला अन 3rd April 2021. तो ये था complete analysis इस topic के बारे में. I hope आपको बहुत कुछ जाने को मिला होगा इस video में. Okay, thanks, best of luck and as always, God bless you all.